बोलो राम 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 सिया राम राम राम, बोलो राम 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 सिया राम राम।
जप करना स्वयं में एकाग्रता है। जप करने से मन में और सजगता आएगी। याद आए तो जपो, याद करके जपो।
मेरी अम्मा जी का जिस पे करम हो गया, मेरी अम्मा जी का जिस पे करम हो गया, मेरी अम्मा जी का जिस पे करम हो गया, वो सत्यम शिवम सुंदरम हो गया। अम्मा जी, अम्मा जी, अम्मा।
सा पा मग मा प सा नि धा प म प म सा प मग मा प सा नि धा प म प ग। सत की राह पे चल के देता जो ये संदेशा, प्रेम के रंग सब रंगे, सबका है एक खिवैया, भीड़ में हो या रहे अकेला, आनंद में रमता जो। नंदति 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 एवा, नंदति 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 एवा, नंदति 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 एवा, नंदति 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 एवा।
हम प्रकृति से कब से दूर हो गए, हमें याद भी नहीं। हम फूलों को, उनके आसपास मंडराती रंग बिरंगी तितलियों को, सूरज के उगने और अस्त होने को, चहचहाती नीली पीली हरी चिड़ियों को देखना भूल गए। जब लोग सुबह उठकर अकेले रोज सैर करने जाते थे तो मन स्वतः शांत और मौन हो जाता था। बस यही मौन दिन भर के लिए ऊर्जा व ओज दे जाता था। Amma एक कहानी सुनाती है। एक दादा पोता रोज सुबह साथ सैर करने जाते थे। एक दिन दादाजी ने बाग में पड़े सूखे पत्तों में एक सिक्का चुपके से गिरा दिया।
पोते की नजर पड़ी तो उसने भी चुपके से उठा लिया। अब बच्चा रोज पत्तों में सिक्का ढूंढने लगा और उसे मिल भी जाता। कुछ दिन बाद उसने दादाजी को अपने इकट्ठे किए हुए सिक्के दिखाए और कहा, देखो मुझे ये सिक्के बगीचे से मिले। दादाजी ने पल भर सिक्कों को ध्यान से देखने के बाद कहा, लेकिन तुमने कितना कुछ गंवा दिया इनके बदले में। उगते सूरज की लालिमा, बारिश से भीगे नरम पत्तों की फुसफुसाहट, गीली मिट्टी की सौंधी सौंधी महक, छोटी छोटी खुशियां बीने, नन्हे नन्हे पल संजोलें, आओ फिर बच्चे बन जाएं, आओ फिर बच्चे बन जाएं।
प्रेम स्वरूपी और आत्मस्वरूपी आप सभी को नमस्कार।
ജ്ഞാനം അടിസ്ഥാനമായിട്ട് ഉണ്ടാകണം. അപ്പം ജ്ഞാനത്തോടുകൂടി വരുമ്പോഴാണ് യഥാർത്ഥ ഭക്തിയാകുന്നത്.
जप करना स्वयं में एकाग्रता है। जप करने से मन में और सजगता आएगी। अभी हमारा मन पर संयम नहीं, संसार से बंधा है। मन को ऊंचा उठाने के लिए हमें इसके स्तर तक उतरना होगा। याद आए तो जपो, याद करके जपो। Amma का ये उपदेश उनके लिए है जिनका लक्ष्य आत्मबोध है। पुराने जमाने में गोपियों ने भी तो यही किया। नानात्व में एकत्व के दर्शन कर्तव्य कर्म के साथ साथ जप भी निरंतर था। उस बोध के लिए उन्होंने सब डिब्बों पर धनिये पर कृष्ण, मिर्च पर मुरारे, मुकुंदा, गोविंदा, सब डिब्बों के नाम रख लिए। यदि गोविंद कहें तो वो जीरे का डिब्बा, ऐसे नाम दिए। माखन दही बेचने जाती तो कृष्ण मुकुंद मुरारे आवाज देती, माखन दही नहीं। तो इस भाव के साथ काम भी किया, पति और बच्चों की देखभाल की और आत्म साक्षात्कार भी। युगों के तप के बाद ऋषियों ने जो साक्षात्कार पाया, सब कुछ त्याग कर छोड़ छाड़ कर पाया, गोपियों ने नानत्व में रहते हुए पा लिया। तो प्रेम ही एक कारण है। गृहस्थ जीवन में रहते हुए भी उनका मनोभाव ऐसा था। पत्नी पत्र लिखते समय पेन उठाती है किसे लिखने के लिए, उसमें स्याही भरते वक्त वैसे ही कागज लेते या लिखते वक्त याद रखती है कि ये पति के लिए है। है ना नानत्व में एकत्व। इसी प्रकार पूजा की तैयारी में बत्ती बनाते वक्त, थाली सजाते हुए, दीपक साफ करते हुए, उसमें तेल डालते वक्त बोध बना रहे कि ये सब परमात्मा के लिए है। ज्ञान अधिष्ठान होना चाहिए। ज्ञान से ही सच्ची भक्ति का आविर्भाव होगा। ज्ञान पर आधारित कर्म ऐसे हैं जैसे हम छत पर मुख्य टैंक में पानी का संचय करें तो पानी नीचे रसोई में मिल जाएगा।
टैंक में पानी भरो तो वो पानी तुम्हें कमरे में उपलब्ध हो जाता है। उसी तरह स्मरण भीतर से जगाता है, परमात्म चिंतन जागृति लाता है, बोध को जगाता है। जैसे कि उत्तिष्ठत जागृत, उठो और जागो। अहम ब्रह्मास्मि तत्वमसि तत्व में जगाते हैं। ज्ञान होने पर मकड़ी किसी पर निर्भर नहीं, वो जहां जाती है स्वयं तंतु बुनकर जाल बनाती है। दूसरे पर निर्भर न रहकर अपने तंतु से बुने जाल में जो फंसता है बस उसे ही खाती है। ऐसा भाव हमें अपने मन में जगाना चाहिए। वो शक्ति हम में है। जाल बुनने में सहायक तंतु के जैसे मन भी आत्मबोध में सहायक है। ऐसे कई प्रकार से जप हमारी सहायता करता है। तो दृढ़ निष्ठा हो कि सब में एक ही ईश्वर विद्यमान है। जो शक्ति मुझ में कर्मशील है वही एकमात्र शक्ति है, दूसरा कुछ नहीं। मैं यंत्र तू यंत्री, मैं रथ तू रथी, मैं घर तुम मेरे स्वामी, ऐसा कहते हैं ना। ऐसा एक भाव हमें होना चाहिए। अर्जुन ऐसा था, उसमें कर्तृत्व नहीं था। सब कृष्ण है, मैं कुछ भी नहीं, वही करता है, ये भाव। पहले अहम भाव था, मैं का भाव हो तो पुण्य पाप दोनों का फल मिलेगा, वही करा रहे हैं। इसी भाव से फिर अर्जुन ने युद्ध किया। अर्जुन ने पुण्य पाप के बारे में नहीं सोचा तो बंधन नहीं। इसीलिए अर्जुन का युद्ध यज्ञ और दक्ष का यज्ञ युद्ध बन गया। इस तरह मैं करता हूँ शिव नहीं, इस भाव से शिव का अपमान किया। ईश्वर कुछ नहीं, मैं ही हूँ, इस भाव से यज्ञ किया। उसने शिव को आमंत्रित नहीं किया था। अहम भाव से यज्ञ बना युद्ध और तुम करता हो इस भाव से किया तो युद्ध बना यज्ञ। धर्म हेतु। राजा का धर्म क्या होता है? प्रजा की रक्षा करना। जहां कर्तृत्व नहीं वहां पुण्य पाप भी नहीं। जैसे कोई जज फैसला सुनाए, धर्मानुकूल जज को पुण्य पाप नहीं लगता। इसी भाव से सब कर्म करने चाहिए। ज्ञान पर आधारित जो भी करेंगे वो कर्म हमें परमात्मा की ओर ले जाएगा। इस ज्ञान के जगने तक यम नियम, पूजा, जप, होम आदि हमारी सहायता करते हैं।
Ram नाम रस तज कर
मनवा। राम नाम रस तज कर मनवा, दूजे रस अपनाए। छोड़ अमरता नाम ये पगला, जन्मों में भटकाए। राम नाम रस तज कर मनवा, दूजे रस अपनाए। छोड़ अमरता नाम ये पगला, जन्मों में भटकाए। दुश्मन मेरा अपना ही मन, किस पर दोष लगाओ। राम की नैया टुकरा कर मैं खुद ही डूबा जाओ। द्वार खुला है प्रभु की दया का, द्वार खुला है प्रभु की दया का, इसको नजर न आए। मनवा दूजे रस अपनाए, जन्मों में भटकाए। राम नाम रस तज कर मनवा। नामामृत ही मधुर ही जग में, ओ नामामृत ही मधुर ही जग में, शेष सभी जहरीले। मान सरोवर छोड़ के मोर, क्यों पीवे जल मेले। क्षण क्षण में चलता अपने को, क्षण क्षण में चलता अपने को, मृग तृष्णा में जाए। मनवा दूजे रस अपनाए, जन्मों में भटकाए।
Ram नाम रस तज कर मनवा, बोलो राम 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 सिया राम राम राम। बोलो राम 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 सिया राम राम राम। बोलो राम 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 सिया राम राम राम। बोलो राम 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 सिया राम राम। बोलो राम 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 सिया राम राम। बोलो राम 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 सिया राम राम।
ब्रह्मस्थानम मंदिर ये सामान्य मंदिरों से हटकर है और इनका निर्माण भी हमारी पूज्य Amma के निर्देशानुसार किया गया है। प्रायः मंदिरों में एक ही देवी देवता विशेष का विग्रह होता है, किंतु Amma ने एक ही पत्थर की मूर्ति की चार दिशाओं में चार मुख बनाने का क्रांतिकारी निर्देश दिया। शिव, देवी, गणेश और सर्प का, जहां सर्प कुंडलिनी का प्रतीक तो है ही, साथ ही राहु और कार्तिकेय भगवान का भी। यह स्पष्ट प्रतीक है ब्रह्म अर्थात अनेकों हिंदू देवी देवताओं के पीछे एक अद्वितीय तत्व का। दक्षिण पश्चिम दिल्ली के वसंत कुंज में एक ऐसे ब्रह्मस्थानम की प्रतिष्ठा Amma ने 3 मार्च 1995 को की। तीर्थ क्षेत्र सशक्त और पवित्र बनते हैं संत चरणों के पड़ने से। दिल्ली के भक्त सुबह से ही एक वर्ष पश्चात अपने जीवन के प्रेम के दर्शन हेतु इकट्ठे होने लगे थे। Amma स्टेज पर आई तो योगदा satsang सोसाइटी के सन्यासियों ने उनका स्वागत किया। Amma के स्वागतार्थ अन्य उच्चाधिकारी व राजकीय अतिथि भी उपस्थित थे।
सबको अपने स्नेहपाश में लेकर उनके भीतर आध्यात्मिकता के बीज बोने का कार्य Amma अनवरत करती आ रही हैं। Amma कहती हैं, जब तक उनके हाथों में किसी रोते हुए व्यक्ति के कंधे पर हाथ रखने, सहलाने और उसके आंसू पोंछने की थोड़ी भी शक्ति है, Amma darshan देना जारी रखेंगी। इस नश्वर शरीर के अंत तक लोगों को प्रेम सहित दुलार पुचकार कर उनके आंसू पोंछना, ये Amma की अभिलाषा है।
अम्ब जगदोद्धारिणि मा, जय मा जय मा जय मा। अम्बानन्द रूपिणि मा, जय मा जय मा जय मा। जय मा जय मा जय मा। जय मा जय मा जय मा।
Amma के दिल्ली कार्यक्रम में हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह से एक दल Amma के सामने कव्वाली गाने आया। Amma के आनंददायक darshan में इस संगीत ने जो संक्रामक पृष्ठभूमि तैयार की, उससे सारे हॉल में उत्साह भर गया।
जिनके आंगन में मोहब्बत का फूल लगता है, जिनके आंगन में मोहब्बत का फूल लगता है, ये Amma जी की दुआओं का असर लगता है, ये Amma जी की दुआओं का असर लगता है, जिनके आंगन में मोहब्बत का फूल लगता है, जिनके आंगन में मोहब्बत का फूल लगता है, ये Amma जी की दुआओं का असर लगता है, ये Amma जी की दुआओं का असर लगता है। कि घेर लेने को मुझे जब भी बलाएं आ गई, घेर लेने को मुझे जब भी बलाएं आ गई, अरे घेर लेने को मुझे जब भी बलाएं आ गई, घेर लेने को मुझे जब भी बलाएं आ गई, ढाल बनकर सामने Amma की दुआएं आ गई। Amma जी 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 Amma जी।
अम्मा जी का जिस पे करम हो गया, मेरी अम्मा जी का जिस पे करम हो गया, मेरी अम्मा जी का जिस पे करम हो गया, मेरी अम्मा जी का जिस पे करम हो गया, वो सत्यम शिवम सुंदरम हो गया। अम्मा जी अम्मा जी अम्मा जी अम्मा जी अम्मा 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 जी अम्मा जी अम्मा जी अम्मा जी मेरी अम्मा।
Amma हॉल से यात्रा के अगले पड़ाव के लिए विदा हुई तो रास्ते में भक्तों की भीड़ जमा हो गई, ताकि जाते जाते Amma की एक और नजर, एक और मुस्कान, एक और स्पर्श पा लें। वे सब उन आनंददायी यादों के लिए Amma के आभारी थे जो Amma उनके लिए छोड़े जा रही थी। उन यादों में वे एक और ऐसी मधुर स्मृति जोड़ने को उत्सुक थे। अगली कड़ी में Amma गोपियों के धाम वृंदावन धाम में।